बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, ये भी एक normal distribution की प्रॉपर्टी में से मैं ये आपको प्रूव करा रही हूँ, जिसमें हमने बोला था कि median and mode of the normal distribution are equals to mu, कि जो median and mode of the normal distribution है वो इज इक्वल्स टू म्यू है। तो हम इसको अब डिस्क्राइब कर लेते हैं और आपके पास, अ, जो मॉड होता है वो ग्रेटर देन ज़ीरो होता है, ठीक है। अब पहले तो इस प्रॉपर्टी को प्रूव करते हैं कि median and mode equals to mu, तो हम कहते हैं now median, now median A is given by, हमारे पास जो लिमिट है सिर्फ वो चेंज हो रही है, यहाँ A, A shows for the median, then हम कहते हैं area under the curve हमारे पास क्या होता है, वन होता है, बट इट्स फॉर मीडियन, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे वन बाय टू हाफ है, मीडियन हाफ को ही कहते हैं ना। हम वैसे पढ़ते थे कि जो हमारे पास area under the curve होता है, जो कि हम पढ़ रहे थे minus infinity plus positive infinity F x is and derivation of, तो इज इक्वल्स टू वन, जो कि हमने प्रूफ भी किया था। First property of the median normal distribution थी, हम कहते हैं कि area under the curve is equals to one, but now we are discussing about the median, and इसकी जगह हम ए ले रहे हैं तो ए शोज मीडियन, जब मीडियन ले रहे हैं तो then it shows one by two. तो यहाँ तक ये आपको पता होना चाहिए स्टेटमेंट हमारी, ठीक है। अब हमने बताना है कि हमारा जो मीडियन एंड मॉड है वो म्यू के इक्वल है। अच्छा, पहले हम मीडियन के लिए सॉल्व कर लेते हैं। स्टूडेंट देखिए वन, ये हमने सेम वही फार्मूला लिखा है, ये कांस्टेंट हमने बाहर ले लिया, बाकी सिर्फ चेंजिंग कहाँ आई है, आपकी लिमिट में आई है कि जहाँ आपने लिमिट डालनी थी one by two x minus mu sigma whole square and d x is equals to one by two. One by two क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हम डिस्कस कर रहे हैं अबाउट द मीडियन को। इसी तरह स्टूडेंट हमने क्या करना है कि वही हमने लिखना है कि let x minus mu sigma is equals to z आ गया हमारे पास, और आपने सिर्फ अब इसमें वैल्यूज़ पुट करनी है। जब हम पुट करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यूज़ आ जाएंगी, sigma two pi and minus infinity a e minus z square two and sigma d z, जैसे आप पुट करते आए हो, ये सिग्मा सिग्मा से कैंसिल आउट हो गया। ये तो हमारे पास होगी इक्वेशन नंबर वन। अब हमने क्या करना है, हम कहते हैं कि but we know for the symmetrical, symmetry of standard normal distribution के लिए हमारे पास क्या होता है, हमारे पास क्या है कि जो symmetry of standard normal distribution होता है स्टूडेंट, उसके लिए हम लेते हैं अपनी इक्वेशन जो हमारे पास सेम होती है, बस वहाँ फ़र्क क्या होता है कि हमारे पास ये चीज़ होती है डी जी, एंड ये is equals to हमारे पास जो, अम, आ, यहाँ तक आप इसकी इक्वेशन लिख दो कि symmetry of standard normal distribution की जो इक्वेशन होती है वो ये होती है। अब स्टूडेंट आपके पास ये आ गई इक्वेशन नंबर 2। अब हमने क्या करना है, हमने कंपेयर करना है। अब देखें कंपेयर कहाँ करना है, वैसे तो हमारे पास सेम है, ये इक्वेशन भी सेम है, ये इक्वेशन भी सेम है, हमने लेफ्ट साइड को कंपेयर करना है ना, वहाँ तो 0 एंड वन, वन बाई टू होगा, उसका हमारा मकसद ही नहीं है। हमने कंपेयर करना है यहाँ से क्योंकि हमें चाहिए मीन। बाकी इक्वेशन सेम है, डिफरेंस क्या है, एक यहाँ 0 पे एक यहाँ ए पे, यही है। हमने ए पे क्या करना है कि ए पे जहाँ आप लिख रहे हो हमारे पास जो वैल्यूज़ होती हैं वो क्या होती हैं, z की, ये होती है z की वैल्यू, तो हमने इसकी जगह क्या लिख देना है, x की जगह a लिख देना है, फिर क्या आ जाएगा माइनस म्यू एन सिग्मा आ जाएगा, ऐसे ही आ जाएगा। अब देखें इसी को मैं कंपेयर करती हूँ 0 के साथ, मेरे पास क्या आ जाएगा a minus mu and sigma is equals to 0। अब यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा तो a minus mu is equals to 0 and a को हम दूसरी, अ, म्यू को दूसरी साइड पे लेके जाते हैं, पॉजिटिव साइन में कन्वर्ट हो जाएगा, बट ए हम कह रहे थे it shows the median and median is equals to mu, तो जो मीडियन के लिए हमारा प्रूफ था कि वो म्यू के इक्वल होता है वो हमारा यहाँ तक कंप्लीट हो जाता है। हम, अ, कह रहे थे कि median A is given by, कि A is given by for the median, A shows कर रहा था मीडियन को, तो A is equals to mu आ गया। अब मॉड के लिए हमने क्या करना है हम उसको डिस्कस करते हैं। स्टूडेंट मैं आपको अगेन बता रही हूँ कि जब ऐसे क्वेश्चन या तो आपको सिंपल प्रूफ के तौर पे दे दिए जाते हैं, ठीक है, कि आपने ये सॉल्व करने हैं, अक्सर आपको फुल प्रॉपर्टीज़ दे दी जाती हैं, अगर वो ज़्यादा मार्क्स की हैं तो आपने उस प्रॉपर्टीज़ में ये प्रूफ लिखने हैं ताकि आपके मार्क्स ना कटिंग हो, ठीक है, आपको मार्क्स ही नहीं प्रूफ के मिलने हैं। देन आपने क्या लिखना है, अगेन मॉड के लिए हम करते हैं, again mode, again mode is that value, is that value of x for which। अब हम इसमें मॉड के लिए क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि ये जो ये, अ, एक निशान है ना, ये शोज कर रहा है फॉर द डेरिवेशन। अगर हम फंक्शन की एक बारी डेरिवेशन लेते हैं तो इज इक्वल्स टू 0 आना चाहिए, ठीक है, अगर वो 0 आता है तो वो म्यू के इक्वल आएगा। इसी तरह अगर हम सेकंड उसका लेंगे, अगर हम सेकंड डेरिवेशन भी लेते हैं तो हमारे पास लेस देन 0 नहीं आना चाहिए, वो क्या होना चाहिए हमारे पास, ये, उम, आना चाहिए लेस देन 0 आना चाहिए, कम आना चाहिए। अब स्टूडेंट मैं इसको डिस्कस करती हूँ, हमें वैसे नीड जो है इस फर्स्ट डेरिवेशन की है, बट ये मैं आपको करा दूंगी क्योंकि ये एक प्रॉपर्टी है कि अगर मॉड हम लेते हैं वैल्यू ऑफ एक्स के लिए तो जब हम फर्स्ट डेरिवेशन लेते हैं तो वो म्यू के इक्वल होता है, जो कि हमने प्रूव करना था कि median and mode are equals to mu. But second हम जब लेंगे तो वो शो करता है कि वो लेस देन 0 होता है, ठीक है। तो ये वैसे ही हम देख लेंगे कि जो मॉड है उसके लिए अक्सर आपको कह दिया जाता है ना कि प्रूफ दे दिया जाता है जी सेकंड डेरिवेशन तक आपने फाइंड करना है, तो उसके लिए मैं आपको करा देती हूँ। अच्छा, अब हमारे पास फंक्शन जो है फंक्शन आपको गिवन, um, जो भी है, ठीक है। अब इसकी फर्स्ट डेरिवेशन अगर आपने लेनी है, डेरिवेशन देखें ये हमारे पास कांस्टेंट है, ये हमने बाहर ले लिया फंक्शन के, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, जब आप ई फॉर एग्जांपल ई की पावर एन स्क्वायर है तो आप कैसे डेरिवेशन लेते हो, आप ई, ठीक है, ई एन स्क्वायर आपके पास सेम रहता है, आप जो डेरिवेशन लेते हो ना वो उसकी पावर की लेते हो, ठीक। तो ये रूल है। तो मैं यही, यही काम करने लगी हूँ कि मेरे पास जो ई है वो क्या आ जाएगा, minus x minus mu square and two sigma square. But इसकी अब मैं डेरिवेशन लूँगी तो आप सिंपल देख लो कि मेरे पास क्या आएगा, वन बाई टू तो वैसे ही बाहर आ जाएगा, ठीक है, और इसमें क्या है हमारे पास माइनस भी है, वन बाई टू बाहर आ गया। अब बाकी जो स्टूडेंट मेरे पास ये है ना कि एक्स माइनस म्यू, अगर मैं सिग्मा स्क्वायर को भी बाहर ले लूँ, ये भी कांस्टेंट है, फिर मेरे पास रह जाता है एक्स स्क्वायर। अगर मैं इसकी डेरिवेशन लेती हूँ डी एक्स के साथ तो मेरे पास क्या है, टू बाहर आ जाएगा, बाकी क्या है एक्स माइनस म्यू पावर में से एक काम कर देते होते हैं, ठीक है। फिर डेरिवेशन हम लेते होते हैं for this term this one, ठीक है। अब यहाँ तक हमारे पास क्या आ गया है कि जी टू एक्स माइनस म्यू की पावर वन, ठीक है। और यहाँ हमारे पास ये तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट हमेशा क्या हो जाता है, डेरिवेशन लोगे आपके पास जीरो आ जाएगा, एंड ये d x and d x one के इक्वल आ जाएगा, तो आपके पास जो वैल्यूज आएगी वो क्या आएगी, टू एक्स माइनस म्यू। तो मैं यही चीज़, यही वैल्यू यहाँ लिखने लगी हूँ, डेरिवेशन लिया तो मेरे पास वैल्यू क्या आ गई है, x minus mu and two भी साथ ही था, ठीक है। अब देखिए टू टू से कैंसिल आउट हो गया, रिमेनिंग टर्म जो मेरे पास रह जाती है वो क्या है, माइनस भी मैं बाहर की तरफ ले आती हूँ, क्यूब आ जाएगा यहाँ, यहाँ क्या आ जाएगा cube, sigma square and one, basis same है, पावर ऐड हो जाएंगी, थ्री आ जाएगा, and two pi x minus mu e minus x minus mu square and two sigma square. अब हमने क्या करना है, हमने इक्वेट करना है, इक्वेटिंग एफ एक्स हम कहते थे इट्स इक्वल्स टू ज़ीरो है, ठीक है। अगर आपको इस इज इक्वल्स टू ज़ीरो लगाते हो इस पे, ठीक है, तो आपके पास क्या होगी कि जब आप इसे या इस फंक्शन को मतलब ज़ीरो के इक्वल कर रहे हो, ठीक, इस फंक्शन को हमने क्या कर दिया, ज़ीरो के इक्वल कर दिया। स्टूडेंट देखें यहाँ हमारे पास ये टर्म है, ये दूसरी साइड पे जाएगी पॉजिटिव, ये भी ज़ीरो हो जाएगी, नीचे डिवाइड हो जाएगी, ये टर्म भी जीरो हो जाएगी, बाकी रिमेनिंग रह जाएगा एक्स माइनस म्यू। तो हमारे पास जो x minus mu is equals to zero होगा ना, ठीक है, उसमें हमने क्या करना है कि म्यू को दूसरी साइड पे ले जाएंगे तो ये म्यू क्या आ जाएगा यहाँ is equals to this one आ जाएगा, और ये आपके पास आ जाएगा कि एक्स जो शो है वो मॉड को शो कर रहा है और वो भी म्यू के इक्वल है। तो ये जो हमारी प्रॉपर्टी थी ना, जो मेन हमने डिस्कस करनी थी कि median and mode of the normal distribution are equals to mu, वो आपके पास प्रूव हो जाती है। अब मैं एक आपको एक्स्ट्रा वर्क करवा देती हूँ कि अगर आपको वैसे समझ होनी चाहिए, अगर एग्जाम के लिए भी डेरिवेशन आप सबको करनी आती है, अगर हम इसी फंक्शन की सेकेंड डेरिवेशन लेते हैं तो जो आपके पास आंसर आएगा वो मैं आपको बता देती हूँ कि आपने कैसे फाइंड करना है और वो कैसे लिखना है। तो ये हमारे पास ज़रा क्या है कि एक एक्स्ट्रा, अ, स्टेप है, बट आपको इसकी समझ आ जाएगी, इस वजह से मैं आपको ये लिखवा रही हूँ।
ये तो हमने प्रूफ कर लिया कि मीन एंड मीडियन जो है वो हमारे पास म्यू के इक्वल है। अगर हम इसकी सेकंड डेरिवेशन लेते हैं तो जो आपके पास वैल्यूज़ आएंगी, आपने सेम मेथड की तरह डेरिवेशन लेनी है कि ये हमारे पास कांस्टेंट है, इसको हमने बाहर ले लिया। यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, E minus x minus mu का whole square two sigma square, ठीक है, minus E minus x minus mu square and two sigma square and x minus mu square and this one sigma square. Same वैसी डेरिवेशन करनी है आपने, पावर को फिर से डेरिवेट करना है कि उसका आंसर क्या आएगा। अब इधर आपने क्या करना है कि जो वैल्यूज़ हैं, जो आपके पास क्या है वैल्यूज़ जो सेम है, ये एक सेम है, ये सेम है, इसको बाहर ले लो। हमारे पास क्या आ जाएगा, x minus mu square and two sigma square and remaining क्या रह जाएगा, ये अगर बाहर ले लेंगे इस जगह वन माइनस ये रह जाएगा x minus mu square and sigma square. तो ये स्टूडेंट हमारे पास क्या होता है कि ये, ये जो हमारे पास है ना, ये हमारे पास क्या होता है, ग्रेटर देन ज़ीरो होता है। तो ये चीज़ जो है हमने फाइंड करनी है कि ये ग्रेटर देन ज़ीरो आएगा। तो ये हमारे पास आ गया मॉड। तो आपने जहाँ कहा था कि median and mode of the normal distribution are equals to mu, तो वो चीज़ हमने पहले प्रूव कर ली थी, ये सम एक्स्ट्रा स्टेप था। आई होप स्टूडेंट आपको इस प्रूफ की भी समझ आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट हम आगे डिस्कस करेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।